हर कोई कहता है ना कि भाई मैं मंडे से जिम जाऊंगा, मंडे से फिटनेस पे ध्यान रखूंगा, या मैं एक तारीख से करूंगा रेजोल्यूशन बना के न्यू ईयर का। हर कोई का बस यही एक रीज़न होता है कि हम तो मंडे जाएंगे, नेक्स्ट वीक से जाएंगे, मंडे से जाएंगे, एक से जाएंगे, न्यू ईयर से जाएंगे। आज इस बार 2024 में आपको ये तीनों चीज़ें एक ही दिन में मिल रही है। फर्स्ट जनवरी को मंडे है, first January is your new year, first January आपका एक न्यू ईयर रेजोल्यूशन है। तो एक्सक्यूज़ किस बात की? हम पूरे साल सोचते रह जाते हैं कि हमें फिटनेस गोल्स जो है हम अचीव करना है, मेरे को पतला होना है, मेरे को अपनी बॉडी को ट्रांसफॉर्म करना है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक्सक्यूज़ की वजह से हम लोग अपनी फिटनेस जर्नी को अचीव नहीं कर पाते हैं। तो यही गलती आपको 2024 में नहीं करनी है। मैं आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ लेके आई हूँ जिससे जो भी अपनी ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी को नहीं अचीव कर पाया 2023 में, वो गारंटी नहीं गारंटा दे रही हूँ कि वो अपना 2024 में ट्रांसफॉर्म बिल्कुल कर पाएगा। लेकिन कंडीशन एक है कि आपको मुझे मेरे पेज पे ट्रांसफॉर्मेशन डॉट गुरु जो इंस्टाग्राम पे है उसमें अपना ट्रांसफॉर्मेशन टैग करना पड़ेगा, ताकि मुझे पता चले कि किन किन लोगों ने अपना बॉडी ट्रांसफॉर्म किया है सिर्फ मेरी इस वीडियो की हेल्प से। जो जो मेरे साथ जुड़ने वाले हैं सबसे पहले तो कमेंट कर दीजिए, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं कि कैसे आप 2024 में अपने पुराने कपड़े दोबारा से फिट पहन सकते हो, कैसे बिना किसी शर्म के अपनी दुनिया को फेस कर सकते हो, कैसे कॉन्फिडेंस होके सर उठा के छाती फाड़ के आप चल सकते हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। मैं ना यहाँ पे नोट्स कुछ लिख के आई हूँ, ये आपके दिन के पूरे नोट्स है जो एक तरह से आप रूल्स है जिसे आपको फॉलो करना है। तो जो जो मैं बोलती जाऊंगी, जो जो मैं आपको बोलूँगी उस आप एक एक डायरी बना के नोट कर लो, कैलेंडर रख लो और ये सोच लो कि मुझे ये दिन में जितने भी रूल्स हैं वो पूरे करने हैं। आपकी इसी रूल्स की वजह से फिटनेस जर्नी आसान होने वाली है। भूल जाइए कि आप डाइट करेंगे, भूल जाइए कि आप वर्कआउट करेंगे, सिर्फ आप ये रूल्स फॉलो करेंगे। इसका प्रॉमिस आपको मुझे ज़रूर करना है। स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सुबह उठते ही चाहे आप पानी पी के फ्रेश हो जाइए, ठीक है, कुछ नहीं खाना है। सुबह उठते सिर्फ गाइस 10 मिनट निकालना है और 10 मिनट में आपको क्या करना है आइए देखते हैं। गाइस भूल जाइए कि वर्कआउट है, सिर्फ ये 10 रैप कर रहे हैं और 5 सेट करने हैं। हद मार के आपको सिर्फ 10 से 15 मिनट ही लगेंगे इसको करने में। और ये बहुत इजी चीज़ है जो आपकी बॉडी को वार्म अप करके आपका एक पूरी बॉडी का वर्कआउट कर लेगी। But this is not a exact workout. ये सिर्फ उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा लेज़ी है और अपनी बॉडी को एक्टिवेट सॉरी एक्टिव नहीं कर पा रही है। तो जो एक्टिव करना चाहते हैं, स्टार्टिंग करना चाहते हैं, वो इस चीज़ को वर्कआउट ना ले, सिर्फ अपनी बॉडी को ये सोचे कि इससे बॉडी एक्टिव होती है, वर्कआउट नहीं है ये। करना क्या है आपको, इस तरह से प्लैंक पोजीशन है, ठीक है, पैर आगे खड़ा होना है, वापस से एक दो, इजी है ना, तीन पाँच, सात, दस। ये मैंने काउंटिंग गलत करी। आपको पूरा वन टू टेन करना है। ब्रेक ले लो बेशक दस पंद्रह सेकंड का, फिर वापस से दस दस रैप करके पचास, कम से कम पचास रैप करने हैं। इसमें आपको हद मार के दस से पंद्रह मिनट लगेंगे। ये सुबह उठते ही फ्रेश होने के बाद आपको ये करना है। याद रखिए, ये आपका है rule number one.
rule
Number two, ये आपका वार्म अप कहिए, वर्कआउट कहिए या फिर अपनी बॉडी को एक्टिव करने का एक तरीका कहिए। इसके बाद आपकी बॉडी को सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चाहिए होता है वो आता है आपका रूल नंबर टू में, जो है आपकी हेल्दी डाइट। आपको नाश्ते में कभी भी कोई पराठे नहीं करने हैं गाइस, ना ही कुछ ऐसी चीज़ें जिसमें कार्ब्स हो सिर्फ और प्रोटीन ना हो। तो मेन चीज़ ये है, आप डाइट को भूल जाइए, आपको सिर्फ प्रोटीन डाइट लेनी है। प्रोटीन मतलब कुछ भी आप खाइए उसमें हाई प्रोटीन होना चाहिए। जैसे कि आपको वर्कआउट के बाद मैं बताऊंगी, इफ़ यू आर वेजिटेरियन तो आप ले सकते हो पनीर की सब्जी। पनीर आप नॉर्मल पनीर भी ले सकते हो क्योंकि उसमें प्रोटीन होता है, तो आप पनीर की सब्जी लीजिए बजाय आलू के पराठे की, गोभी के पराठे की, क्योंकि उसमें सिर्फ कार्ब्स है, प्रोटीन नहीं है और उसमें फ़ैट है। लेकिन हमें लेना है वर्कआउट के बाद प्रोटीन डाइट, तो आप लीजिए पनीर की सब्जी। रोटी अगर आप दो खाते हो तो आप एक खाओगे, तीन खाते हो तो डेढ़ खाओगे, चार खाते हो तो दो खाओगे। रोटी की क्वांटिटी कम करोगे। हर मील में प्रोटीन ज़्यादा होना चाहिए, पनीर की सब्जी बढ़ा दो और सलाद तो हर हर मील में लो, जिससे आपको फाइबर मिलेगा और आपको कभी भी डाइजेशन की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो वर्कआउट के बाद हमेशा आपको प्रोटीन डाइट लेनी है, चाहे आप वेज हो तो आप पनीर ले सकते हो, टोफू पनीर ले सकते हो। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आप फिर तो आपके पास बहुत ही ऑप्शन है, आप फिश खा सकते हो, आप चिकन खा सकते हो, आप एग्स खा सकते हो। तो जो आपको ठीक लगे वो लीजिए, लेकिन हमेशा याद रखिए वर्कआउट के बाद आपको प्रोटीन डाइट लेनी। रूल नंबर थ्री, दिन में एक बार या तो आप जूस पियोगे एक गिलास, या फिर कोई भी एक फ्रूट लोगे, या फिर नारियल पानी लोगे। इन तीनों में से आप कुछ भी ले सकते हो, लेकिन ये अपने डे की रूटीन में ऐड कर लो। जो आपके बजट में सही लगता है आप वो चीज़ अपने रूटीन में ऐड करनी है और आपको ये लेना ही लेना है। जब ये तीन रूल पूरे हो जाएंगे तो सोचो कितनी खुशी होगी कि मैंने आज के तीन रूल पूरे कर दिए।
रूल नंबर
फोर, पानी। पानी आपको दिन में इतना पीना है जिससे आपकी जो वॉशरूम है उसका कलर येलो नहीं होना चाहिए, वाइट आना चाहिए। अगर आप मुझसे पूछो कि कितना पानी पीना है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगी तीन से चार लीटर। पानी एक ऐसी चीज़ है गाइस, एक अपने आप में फ़ैट बर्नर का काम करता है। आपकी बॉडी से फ़ैट अगर आपको कम करना है तो दिन में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, और आप गर्म पानी, ठंडा पानी जो आपको पसंद हो पी सकते हो। वैसे तो आजकल सर्दी है तो आपको नॉर्मल पानी भी सूट करेगा, तो आप गर्म पानी भी पी सकते हो।
मैं आपको
कोई डाइट नहीं दे रही गाइस, आपको कोई डाइट नहीं फॉलो करनी है। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है, जो भी आप खाते हो दिन में, जो भी वो लो कार्ब, हाई प्रोटीन और लो फैट वाली डाइट होनी चाहिए। कुछ भी खाओ जो आपको पसंद हो, मैं आपको नहीं बोलूँगी कि आप ये खाओ वो खाओ, ऑफ कोर्स बाहर का नहीं खाना, लेकिन आपको हाई प्रोटीन डाइट लेनी है। अगेन आपके पास इतने सारे ऑप्शंस आते हैं हाई प्रोटीन डाइट में, जो मैंने पिक्चर्स में मेंशन भी कर दिया, आप देख सकते हो प्रोटीन ऑप्शंस वेज और नॉन वेज में कुछ भी खा सकते हो, लेकिन वो हाई प्रोटीन डाइट होनी चाहिए, लो कार्ब होनी चाहिए। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर आप रोटी दो खाते हो तो आपको एक करनी है, तो क्वांटिटी कम करिए ताकि आप बॉडी में कार्ब्स कम जाए। High protein high protein diet से आपकी बॉडी में फैट बहुत जल्दी कम होता है और आपकी मसल भी लूज़ नहीं होती है। That means जो लोग वेट कम कर लेते हैं और उनका फैट कम नहीं होता है, मतलब स्किन लूज़ हो जाती है, उसका कारण यही है कि वो लैक ऑफ प्रोटीन वाली डाइट लेते हैं। तो आपको हाई प्रोटीन डाइट लेनी है जिससे आप वेट के साथ साथ अपनी बॉडी से फैट भी कम कर सको।
आप एक
ठान लो कि भैया खाने के बाद ना सोना नहीं है। मैं आपको नहीं, देखो आजकल कोई इतना डिसिप्लिन में नहीं जीता है कि वो आठ बजे डिनर कर ले या फिर सात बजे डिनर कर ले या नौ बजे। बहुत कम लोग होते हैं जो ये फॉलो करते हैं। तो आपको अगर दस बजे डिनर करते हो, ग्यारह बजे करते हो, साढ़े ग्यारह बजे करते हो, ये आदत है तो कोई बात नहीं। आपको सोना नहीं है, आपको वॉक करना है। आप चाहे स्टेयर्स का जितना मर्जी यूज़ करिए या फिर खाने के बाद आप दस मिनट घर पे ही चल लीजिए, या फिर आप एक टारगेट बना लीजिए कि भैया आठ से नौ हज़ार मुझे स्टेप दिन के कंप्लीट। रूल नंबर सेवन की तरफ मैं लिख के आई हूँ ताकि मैं आपको कोई भी बात मिस ना करूँ, भूलूँ ना।
कंप्लीट करने
तो रूल नंबर सेवन ये आपका कि रेस्ट, रेस्ट बहुत ज़रूरी है। जो आप रात रात भर फ़ोन चलाते हो या फिर आप अपना सीरीज़ देखते हो, उसकी वजह से आपकी जो नींद सात घंटे की होनी चाहिए वो आपकी नींद होती है सिर्फ चार घंटे की। तो आपको कम से कम सात से आठ घंटे की नींद लेनी है, क्योंकि बॉडी ग्रोथ तब करती है जब आप रेस्ट पे होते हो। जब इतने रूल्स फॉलो करोगे तो रेस्ट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे आपकी बॉडी में नेगेटिव इफेक्ट नहीं आएंगे, जैसे आपका स्किन का ग्लो, आपके डार्क सर्कल्स। कम से कम seven to eight hours sleep. और इसको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट परसेंट में डिवाइड नहीं करना है कि तीन घंटे दिन में सो लिए, चार घंटे रात में, no, seven hours sleep non stop आपकी होनी।
एंड चाहिए।
Last but not the least, eighth one is no excuses. Excuses बहुत ज़्यादा होते हैं कि भैया आज तो पार्टी है, आज तो बर्थडे है, आज तो शादी है, तो इसलिए तो आज हमारी चीट होएगी। तो भाई मैं आपको बता दूं कि कोई भी बर्थडे पार्टी चौबीस घंटे तक नहीं होती, कोई भी शादी भी चौबीस घंटे तक नहीं होती, पार्टी होती है दो से चार घंटे की मुश्किल से। तो उस टाइम में आप क्या करोगे? फॉर एग्जाम्पल मुझे शाम को आज बर्थडे पार्टी में जाना है, तो भाई सारा दिन जो मेरी डाइट है ना, जो मुझे फॉलो करना है, जो मुझे हाई प्रोटीन डाइट लेनी है, मैं तो वो फॉलो करूँगी। लेकिन जो रात की बात आ जाती है ना कि रात में मैं क्या करूँ, तो भैया रात में आप चीट कर सकते हो जो पार्टी में जाना है, लेकिन आप सारा दिन सिर्फ एक घंटे की पार्टी के लिए आप अपना चौ बारह से जो पंद्रह घंटे जितने आप दिन, जितनी देर आप जगे हो वो आपको ख़राब नहीं करना है। तो आपको सिर्फ पार्टी में जाके चीट करना है। वापस से नेक्स्ट डे ये नहीं बोलोगे कि यार मैं दस दिन से फॉलो कर रही थी, बर्थडे आ गया तो इसलिए मेरी चीट हो गई है। नो, आप उसके बाद जो चीट हुई है उसको रात में ही भूल जाइए और नेक्स्ट डे जो आप फॉलो करोगे वापस से अपना सेम रूटीन सेम रूल्स आपको फॉलो। तो ये थे हमारे आठ रूल्स जो आपको फॉलो करने हैं।
करने।
किस किस को ये रूल्स ईजी लगे मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एक और चीज़, जो भी आप खाते हो वो ध्यान में रख के खाइए कि आपको मंचिंग नहीं करनी है। आपने अगर ब्रेकफास्ट या लंच कर लिया है ना, तो लंच से लेकर जो भी आपका नेक्स्ट मील रहेगा दो से तीन घंटे का गैप होना चाहिए। उसमें आप ये नहीं है कि आप, आप बिस्किट खा रहे हो, चाय पी रहे हो, मंचिंग कर रहे हो, ये सब नहीं करोगे आप, क्योंकि मंचिंग भी एक ऐसा एक रीज़न होता है जिससे आपका फैट बढ़ता है बॉडी में। तो जो जो आपके जो आपको खाना है उसमें दो से तीन घंटे का गैप होना चाहिए और हर खाना हाई प्रोटीन वाला होना चाहिए। अगर आपको पूरा कस्टमाइज डाइट चाहिए, जिस जो हम अपने पूरे ऑनलाइन क्लाइंट्स को प्रोवाइड करते हैं, जो अगर आप चाहते हो कि 2024 में आपको एक प्रॉपर कस्टमाइज डाइट मिले, तो आप हमें इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो, transformation dot guru, वहाँ हमारा पेज है, ऑनलाइन क्लाइंट्स है, आप अपना क्लाइंट्स भी देख सकते हो किन किन को हमने ट्रांसफॉर्म किया है और अपना कस्टमाइज प्लान भी ले सकते हो। डिटेल्स के लिए आप, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी हमारी ईमेल आईडी भी है। अगर आप इन रूल्स को फॉलो डेली करोगे ना तो आप ट्रस्ट मी, आप बिना किसी जिम के भी आप अपने घर में फिट रह सकते हो, trust me. So thank you so much. इसी के साथ मैं अपनी वीडियो एंड करती हूँ। आई होप आपको ये वीडियो बहुत यूज़फुल लगी हो। लगे यूज़फुल तो लाइक करिए, subscribe to my channel and comment में बताइए कि आपका अब मेरा नेक्स्ट टॉपिक कौन सा होना चाहिए यूट्यूब का। Thank you so much and all the best.